नमस्कार दोस्तों, UPPSC 2024 के प्रीलिम सेशन में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Mountains Peaks और रेंजेस जो इंडिया में है, उस पर हम लोग 10 MCQs को डिस्कस करेंगे। और 10 जो MCQs हैं वो UPPCS के PYQ question है, यानी कभी न कभी प्रीवियस ईयर में ये पूछे गए हैं, उसी को हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो आज का सबसे सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे देखो, 2009 में UPPSC ने पूछा था कि Andaman Nicobar Islands का सबसे Highest Peak कौन सा है। ठीक है, सबसे ऊंचा चोटी Andaman और निकोबार द्वीप का कौन सा है? तो ये हमारा सैडल पीक। ठीक है, सैडल पीक। सैडल पीक आप देखोगे तो इसकी जो ऊंचाई है सी लेवल से वो 732 मीटर है। और ये जो सैडल पीक कहाँ पे लोकेटेड है? नॉर्दर्न जो अंडमान है वहाँ पे लोकेटेड है सैडल पीक। तो वन का हमारा ए आंसर हो जाएगा। ठीक है, Andaman निकोबार का सबसे Highest Peak हमारा सैडल पीक है, वन का ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो UPPSC 2020 में यहाँ पे पूछ रहा है कि सबसे youngest mountain range India में कौन सा है? तो सबसे यंगेस्ट जो mountain range है वो हमारा हिमालय है। और हिमालय का अदर नेम से हम जानते हैं हिमाद्री भी जानते हैं। ठीक है, तो हिमाद्री रेंज है, हिमाद्री रेंज यानी ग्रेटर हिमालय को हिमाद्री बोलते हैं। हिमालय जो रेंज है वो सबसे यंगेस्ट है, ठीक है, इंडिया में। और सबसे ओल्डेस्ट बताया जाए तो अरावली रेंज है। ठीक है, हिमालय रेंज की जो टाइम है वो अब 40 से 50 मिलियन ईयर्स एगो ऐसा माना जाता है कि हिमालय का बनना यहाँ पे स्टार्ट हो गया था। तो दो का हमारा ए आंसर हो जाएगा। ठीक है, दो का ए आंसर हो जाएगा। अब देखो UPPSC 2016 में यहाँ पे पूछा है कि Indian Peninsula का सबसे Highest Peak कौन सा है। ठीक है, यानी कि प्रायद्वीपीय जो पठार है, दक्षिण पठार है, उसका Highest Peak कौन सा है? तो देखो वेस्टर्न घाट का जो Highest Peak है वो भी हमारा Indian Peninsula का, उसका भी Highest Peak सेम होगा। वेस्टर्न घाट का सबसे Highest Peak कौन सा है? अनाईमुडी। ठीक है, अनाईमुडी वेस्टर्न घाट का सबसे Highest Peak है और Indian Peninsula का भी सबसे Highest Peak है। अनाईमुडी बात करें तो Kerala में लोकेटेड है। Kerala में स्पेसिफिकली आप बात करोगे तो एर्नाकुलम और इदुक्की जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे लोकेटेड है अनाईमुडी। और इसका जो हाइट है वो आप देखोगे तो 2695 मीटर सी लेवल से हाइट है। और अनाईमुडी को एलिफेंट हेड भी बोलते हैं। ठीक है, हाथी का सर भी बोलते हैं अनाईमुडी को। तीन का हमारा बी आंसर हो जाएगा, तीन का हमारा बी आंसर हो जाएगा।
अब देखो आज का चौथा क्वेश्चन यहाँ पे UPPSC 2018 में पूछा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लिस्ट आपको मैच करना है, एक तरफ स्टेट्स दिए गए हैं, दूसरी तरफ Highest Peak दिए गए हैं। तो एक काम कीजिएगा, सारे स्टेट के जो Highest Peak है उसको तो आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। तो Kerala का Highest Peak हमारा अनाईमुडी होगा, जो कि वेस्टर्न घाट का भी Highest Peak है, क्योंकि Kerala में लोकेटेड है इसलिए Kerala का भी Highest Peak होगा। Nagaland का जो Highest Peak है वो हमारा सारामती है, ठीक है, Nagaland का सारामती है। Uttarakhand का नंदा देवी है और तमिलनाडु का दोता बेटा है। दोदा बेटा आप देखोगे तो वेस्टर्न घाट का सेकेंड Highest Peak है, ठीक है, पेनिनसुलर इंडिया का भी सेकेंड Highest Peak है दोदा बेटा, जो कि तमिलनाडु में लोकेटेड है। इसको आप देख सकते हैं, Kerala का तीन, Nagaland का चार, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, चार का हमारा सी आंसर हो जाएगा। ये हमारे UPPSC 2018 में पूछा था। अब देखो पांचवा आज का क्वेश्चन अगेन UPPSC 2019 में पूछा है, ठीक है, 2019 में पूछा है। यहाँ पूछ रहा है which one of the following peak is not located in India, कौन सा पीक इंडिया में लोकेटेड नहीं है। देखो नमचा बरवा आपको अरुणाचल प्रदेश से सटा हुआ दिखेगा, कुछ पार्ट तिब्बत में भी है, कुछ इंडिया में भी है, लेकिन इंडिया में है। कामेत आपको Uttarakhand में देखने को मिलेगा, नंगा पर्वत आपको पीओके में देखने को मिलेगा, लेकिन हम इंडिया का ही पार्ट मानते हैं नंगा पर्वत को। यहाँ पे कुरला मंधता ये आपको तिब्बत में देखने को मिलेगा, ये इंडिया का पार्ट नहीं है। तो पाँच का ए हमारा आंसर हो जाएगा, पाँच का ए आंसर हो जाएगा। देखो आज का छठा क्वेश्चन अगेन UPPSC 2021 में पूछा है, ठीक है, 2021 पूछा है। यहाँ पे मैच द फॉलोइंग, फिर से यहाँ पे state of India left side में दिया है और Highest Peak आपको राइट साइड में। तमिलनाडु का Highest Peak दोदा बेटा, ठीक है, दोदा बेटा पीक। राजस्थान का Highest Peak अरावली में मिलेगा, अरावली का सबसे Highest Peak कहाँ से, गुरु शिखर पीक, ठीक है, गुरु शिखर पीक हमारा हो जाएगा राजस्थान का। फिर Nagaland का सरामती, ये रिपीट हो गया है, Nagaland का सरामती पीक। मध्य प्रदेश का हमारा धूपगढ़ पीक, मध्य प्रदेश का धूपगढ़ पीक, और कहाँ पे धूपगढ़ पीक किसका है, जो आपको सतपुड़ा रेंज है वहाँ पे लोकेटेड है। तो इसका रिवर्स हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। तो छठा का जो आंसर है हमारा डी हो जाएगा, छठा का डी हो जाएगा, ठीक है, चार तीन दो एक। देखो सातवां अगेन UPPSC 2017 में यहाँ पूछा है, पूछा है which of the following is is the largest glacier, सबसे largest glacier कौन सा है इसमें से। देखो इंडिया का ही नहीं आ, पूरे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट जो glacier है, जो कि आपको पोलर रीजन में नहीं पाया जाता है, ठीक है, नॉन पोलर रीजन में माउंटेनियस जो हमारे glacier है, सियाचिन glacier दुनिया का सबसे बड़ा glacier है। इसमें से हमारा सात का डी आंसर हो जाएगा, सात का डी आंसर हो जाएगा।
अब देखो यूपीएससी यहाँ पे 2012 में पूछा है कि यदि आप हिमालय में ट्रैवल करते हो तो क्या क्या देखोगे। हिमालय में हम डीप गोर्ज देखते हैं, ठीक है, जो डीप वैली होती है वो भी देखते हैं, रिवर का यू टर्न होता हुआ भी देखते हैं, ठीक है, कोसी रिवर की एग्जांपल ले लो, पैरेलल mountain range देखने को मिलते हैं, और बहुत ही स्टीप हमारे ग्रेडियंट वाले लैंडस्लाइड हमारे होते हैं, ठीक है, ये भी हमारा सारा चीज़ देखने को मिलता है। हिमालय की सारे ही हमारे फीचर्स हैं वैलीज की। आठ का हमारा डी आंसर हो जाएगा, आठ का हमारा डी आंसर हो जाएगा, वन टू थ्री एंड। देखो आज का लास्ट क्वेश्चन, हाँ सेकंड लास्ट है यहाँ पे माउंट टेनीपू, ठीक है, Mount Tenpyo is the highest peak of which state. देखो माउंट टेनीपू किसका है, सिक्किम का तो कंचनजंगा है, ठीक है, सिक्किम का कंचनजंगा है। नागालैंड का हम देखे थे सारामती है, नागालैंड का सारामती है। यहाँ पे माउंट टेनीपू जो है वो हमारा मिजोरम का है, सॉरी यहाँ पे मणिपुर का माउंट टेनीपू हमारा Highest Peak है, और इसको माउंट आ, माउंट एसो भी बोलते हैं, ठीक है, माउंट एसो भी बोलते हैं माउंट टेनीपू का, तो मणिपुर का Highest Peak हो गया। नौ का हमारा डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि मिजोरम का Highest Peak क्या है, ठीक है, मिजोरम स्टेट का Highest Peak क्या है। और यहाँ पे ग्यारहवां एक और क्वेश्चन यहाँ पे है, जो आमसोत, ठीक है, आमसोत जो पीक है, आमसोत जो चोटी है किस स्टेट की Highest Peak है, ठीक है, आमसोत जो पीक है किस स्टेट की Highest Peak है। और आपको बताना है नवा में क्या पूछे थे कि मिजोरम का Highest Peak कौन सा है। देखो दसवां तो हम लोग छोड़ ही दे रहे हैं, ठीक है, दसवां यहाँ पे है highest peak of Madhya Pradesh. Highest peak of Madhya Pradesh हम देखते देख चुके थे धूपगढ़, जो कि सतपुड़ा रेंज में है, ठीक है। आप कमेंट करके जरूर बताना कि मिजोरम का Highest Peak क्या है और आमसोट जो पीक है किस स्टेट की Highest Peak है, ये आपको दो कमेंट करके बताना है। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.